मुसल्मान ने भी सोचना छोड़ दिया उसे पता ही निये कि मुझे बेजा कैक हुग गया अब कमालू होना चाहिए कि अल्णा ने दो कामों के वास्ते बेजा ये काम है इबादत का ये काम है दावत ये दो काम हों के वास्ते बेजा अल्णा अब तक ये कि सुने होंगे इबादत के वास्ते बेदा करें बुलकी अक्सर ये सुनने हों बज़ता है हम ने जिन और इंसान को अपनी इबादत के लिए प्यादा किया ये तो कभी-कभी सुनने को मैंता करने को तो अब तक नहीं है करने को तो अब तक नहीं है, पैदाने को करे वोल तो अबादत के वास्ते करे वोल के वोल तो अबादत के वोल तो तो दिन में पाई तेब की नमाज प्रण मजजिस से निकलते ही अबादत खत्म बाजार पहुँचते ही अबादत खत्म गर पहुँचते ही अबादत खतम कमपनी में जाते ही अबादत खतम गर खाने में पहुँचते ही अबादत खतम अब बोलते क्यों है अल्ला ताला ने अबादत के वास अबादत मतलब यह कि अब तक अबादत किसे कहते है वही समझ में नहीं आया अल्ला के हुक्म के आगे चुके रहने का नाम अबादत है अब अल्ला का हुक्म मजजिद के साथ ही शे ऐसा तो है ने माजार के साथ में भी घर के साथ में भी तिजारत के साथ में भी जिराद के साथ में भी मातेख्तों के साथ में भी अपने सिपड़ों के साथ में भी मर्दों के साथ में भी अल्ला का हुकम है औरतों के साथ में भी अल्ला का हुकम है अल्ला के हुकुम की आगे जुके रहने का नाम अबादत है अच्छा बिचा रहना जहन में ने मस्जिद में अबादत बाजार में शावत घरों में चाहत कहीं भी नहीं है इबादत से अटके कुछ करने का मर हर शेफ्स को इबादत के सिवा कुछ नहीं करना है श्रेके इसे पैदा ही इबादत के लिए किया गया है तो इबादत ही करने है तजारत में अल्ला के हुक्म की रियायत होगी तो तजारत अबादत होगी घर में अल्ला के हुक्म की रियायत होगी तो इतर की जिन्दगी अबादत होगी कार खाने में अल्ला के हुक्म की रियायत होगी तो कार खाने में अबादत होगी दस्तर खानों बर अल्ला के होकम की रियाएत होंगी तो काना पीना अबादत होगा हर जगा अबादत ही करने है अबादत स्चाहट के कुछ भी ने करना है इसलिए समझाने के वादते हमारे बारे इसलाब फर्माते देरे मतुल्दा यह रहे नमास के टेम होगे तो पुसल्णा पीशा देगे बलते थे हज़तों पुसल्णा प्षा जी जमानता यार रहर रुची के बलके नमास पढ़ रहते थे नमास से भाजे होगते ही हज़त लंबे सबर से आरे पोरन खाना किला देंगे पीछे दस्तर खान विशाते थे दस्तर खान विशा के अज़र तू बोलते थे हमारे वाले साथ को अज़र दस्तर खान तयार है तो अलब जवाद में फर्माते थे यूं बोलो मुसल्ला तयार है दस्तर खान तयार है मत बोलो मुसल्ला तयार है ये बोलो इस वास्ते कि जैसे अल्लाकी मागी बयान करना अपाद़त है ऐसे ही खुआना-काना भी अपाद़त है वो अपादत की एख शकल है ये अपादत की एख दूसरी शकल है हर चीज़ अपादत होना एक मसल तो ये है और यह अपादत के मुफिव अकसर नहीं जानते और अगर जानते हैं तो अकसर इभादत करते हैं तो एक तो यह अकसर इभादत शुरू कर देनेगे लेकिन इस वकight में आए जो गुफ्तगों शुरू किया वो गुफ्तगों के पीश ने एक दूसरी चीज की तरब देम जो किनाओ हमारे जिम्में दो काम है एक है अबादत दूसरे है तावत अल्ला के आगे चुकना अल्ला के तरब लोगों को बूला कि दोनों कामों के वास्ते प्रदा की अल्लमिया वो का है सहाब अब तक तो बल सहाबों से अक्सर यहीं सुने अबादत के वास्ते, अबादत के वास्ते मुल्किन पुराण शरीफ में है कुम तुम खेरा उम्मत अखरिजत लेन नास तुम लोगों के फायदे के वास्ते निकाली गई हो तब उन फायदा कुन सा एक टेम की ठाने का फायदा एक टेम की पानी पिलने का फायदा एक जोड़ा लिबास सिला देने का फायदा थोड़ी देर सियाफ़त करने का फायदा ये भी फायदा है वगर अल्ला रभुल इजदत ने उसने फायदे के बारे में तवज्जो दिना ही फरमाया अमुरून बिलमारूफ वतनौन अनिल्मुनकर नेकी का हुकम देना बुराई इसे रोकना ये एक उमुमी हुकम है और एक वजूबी हुकम है वजूबी हुकम है अमुमी बले तो आम तोर पर एक बात एक वाजिब होने की हैशियत की बात और वह है तुम्मे से एक्तिमाद ऐसी होना जरूर चाहिए जो खेर की तरफ बलाए और खेर से मुराद इसलाम वज्दकम मिनकम उमतें यदूओन इला खेर वयामुरून बिल्मारूप विन्हुना अनिल्मुल्क नेकी का हुकम करें और बुराई जरूबें एक सहामी रजी अल्लाहु ताला आनुहु एक बादशाह के पास कासिद बना कर बेजे गए तो बादशाह ने बुचा तुम कौन लोग हो और क्या करते हो तो उन्हों ने कहा कि अल्ला ताला ने हमको मभूस किया है कैको मभूस किया है ताकि हम बन्दों को बन्दों की खुलामी से निकाल कर बन्दों के रब की खुलामी की तरब ले जाए ये मकसद से अल्ला ताला ने हमको पहरा किया है बंदों के परवदिगार की तरफ बंदों को निकालने के लिए अल्ला ने हमें बेजाए इसी को हम कहे रहे हैं दावत दूसरा काम है दावत इस लगत दुनिया बहर में अल्ला की नाफर्मानी आम हो गई जल्म सित्मा हो गया कुप्र शिर्क करगर भैल गया असनाम परस्थी का एक उमूमी माहौल बन गया बदखलाकी बदकिजदारी अरुज़ पर पहुँच गई और अब तो कवानीन भी पास होने लग गए बदकिजदारी का कानून भास होना बदकारी का कानून भास होना जा होना दुनिया में बदखली शिर्क हम लोगों को भी अपनी मर्जी से बदकारी कर सकते हैं अपनी मर्जी से जाएं शादी का अपनी मर्जी रासिल कर सकते हैं अपनी मर्जी से मर्ज मर्ज से जादी कर सकते हैं और दौरा से जादी कर सकते हैं अनून भास हो रही है उदियत ने सर उड़काया नसरानियत ने शोर बर्पा कर दिया वसनियत की अंगा महाराई चल रही है खादियानियत जगा जगा जखरी ने जरासिम की तरह प्रेल रही है चिकिलियत का फितना बढ़ रहा है फितने कौफर शाही आखें लिखा रहा है एक आच फितना हो तो गिना हो तम भी पहरी रिज्देवा हजारों फितने उड़ रहे हैं दीन के खिलाफ में, इसलाम के खिलाफ में अल्ला चीमर्जी की लिए अमत इसमशत तो अमत जुखरी रहे नियाम रस्ती का सब्ब रहे हैं एक इस भ्रस्ती का सब्ब रहे हैं अमान है, अगर उम्मत है मुस्लिमान है, तो मक्स रभनिया आपको देखाए, एक मकस अइबादत है, और बुद्धा मकस दीन की दावाई, इसके बुर्णावन, इसी मत नेना, मुझमा को आते हैं तो तो यसुर आते हैं, जा समझोगे तो बेच जाओ के दोस्तों वालो वहारी दास्ता तक भी नहीं होगे जाओ जोड़के मत जाओ मौल्वी की बात ने सुना रहो मैं मौला की बात सुना रहो आयत फ़र के सुना रहो पुरान बात फ़र के सुना रहो अल्ला ने फर्माया मैंने पैदा ही किया है तुमको अपनी इबादत के वास्ते और अल्ला ने फर्माया कि तुम्हें निकाला ही गया है लोगों के फायदे के वास्ते पुरा शरीफ नहीं नहीं पिर मौल्वी की बात का है यह तो मौला की बात हो गए और मौल्वी कौन मौला वाला अल्ला से तालुक वाला को मौल्वी बोलते तो मौला अल्ला को कहते निवल मौला वनेम नसीर पफिलना वरहमना अंता मौलाना कोन है मौला मौला अल्ला है और मौला की बात बंदों को सुनाने वाला मौलवी तो इस आस्ते बात सुनते वकट मौलवी बोल रहा मत समझो ये देखो कि वो हमाले के साथ में कहरा रहा है तो वो मौला की बात बोल रहा है मौला की बात को यजी ने देगा किसी को हर्थ नहीं न बढ़े लिखे को न बेपढ़े को न थरीम को न आमीर को न रियाया को ना बात्षा को इस वाज़ते कि अल्ला की निकाह में सब परावण लोगों की निकाहं में बणा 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 चोटा बना बाहसियत को अन्हात आए ayah khasiyad के और वह खasiyyat क्या है लफ़ इस्तिम्हान करें तो तरह किराना उन्हें गुदरती होगी मगर मैं अपनी तरस से वो लफ इस्तिम्हान करां तो गुदरेंगी लेकिन अल्लमिया का लफ इस्तिम्हान करां तो किराने ने गुदरनें चाहिए अन्लाओ बात फर्माते है, या योह अन्नास, अंतों फुकराव इल्लाओ, एंसानों तुम सब कसलों अलाओ, के फगीर हो. अब ये तुम में बात्शाहान वक्त भी दाखिले है, वुजराए खुम्त भी दाखिले है, सुदूर जमुरिया भी दाखिले है, मश्रिक मगरिब शिमार जनूब के टाकत और कमजो तमाम ममालिक के सरबरा हमी दाखिले है, जितने इनसान खियामत तक आएंगे, सब के सब फकीर है अग्वार, अल्ला के बात सब बराबर है, और उनकी जिम्मेदारी है, अल्ला की बात माना, नहीं मानोगे, तो अल्ला फर्म आते हैं, पुराद शरीम में, इननल्जीन यस्तक्बिरूना अन अबादती सेद खुलूना जहन्नम दाखिरी, जो लोग मेरे आगे जुकने से बड़ापन जाहिर करते हैं, उ जहन्नम में जलील करके दाखिल किये जाएंगे, कोई सीज भी साहिब हो, कोई इम्धियाज नह इसलिए यह दो चीजों को मजबूती सा पकड़ने रहा एक अबादत, दूसरे दावत, और इस दोनों चीजों को पकड़ने के वासते हैं, मौला की बातों को जानने वाले की रहभरी लेना, उ बता सक्रेग, यह अबादत है, यह अबादत नहीं है, वो समझ है, यह दावत है कि दावत नहीं है वो समझाएगा लफसे दावत जानते है अखीकत दावत नहीं जानते है किस चीज की तरफ बुलाना है दीन की तरफ दीन को जानते नहीं है यब दीन को जानते नहीं है तो बुला किदर रख रहे हमारे हाल तो ऐसा हो गए किसी को कलिमा पढ़ाने की बड़ी वजीलत है किसी को कलिमा पढ़ाने की बड़ी वजीलत है बोले तो उना जोश से अस्तिता चड़ा के बाहर निकले एक खेर मिला तो उसको पकड़ के बोले कलिमा पढ़ा मैं क्यों पढ़ा हूँ कलिमा मैं बोल दो ना पढ़ो बल कि अस पढ़ना ही पढ़ना है हरे मैं मैं क्यों पढ़ो हूँ करदन बेहाद रख्के का कलिमा पढ़ बना भी दोश तुम है तो उस दिखा अच्छा बढ़ा कलिमा कलिमा पढ़ा दे और दे यही ठेहर है मलजब को बला गिला तुम्बे को भी नहीं वालू करिमा नहीं वालू है करिमे की दावत दे रहा दीन नहीं वालू हो रहा है नहीं वालू है दीन की दावत दे रहा अल्ला के अहकाम से आगाही नहीं है इस लिए जानना चाहिए दावत क्या चीज़ है, अबादत क्या चीज़ है और इस लकत में पूरी दुनिया में इन दोनों कामों की खेर मामूली एहमियत है दूसरे शाय कुरा न करें लेकिन एक मुसल्मान की जिम्मेदारी है कि वो इन दो चीज़ों को पूरा करें हुख पामाल कर रहे हैं, जलीज़ कर रहे हैं और गरों में ज्याज़ती कर रहे हैं और ओपर गरों में और खन्दानों में जूट बोल रहे हैं बाजारों में ठोगा दे रहे हैं नापने में दोलने में कारबार कर रहे हैं एक दूसरे तो नुकसान पहुंचाने में किसी दिजम की कोई कसर उठा कर नहीं रखते पर कौन सा दीन है कौन सा इसलाम है कौन सी तालीम है इसे मुसल्मानों को सोचरा समझना चाहिए और इस वकत में हाला बहुत बिगरते जा रहे हैं दिन पर दिन आप अधरास से गुदारिश है कि ये दोनों चीज़ों की तरह परपूर तवज्ज़ दीज़े एक अबादत दूसरे दावत कभी क्या कर रहूं मुलके बलदों तारुष के लिए तो काम का नाम ले सकते हैं अगर हकीकत के लिए बोल सकते हैं कि अबादत कर रहूं खाना खा रहे हैं तो मैं क्या कर रहे हैं आप बलते अबादत कर रहूं बोल सकते हैं वज़े चुने सामने वाला सवाश्तान है तो समझाने के वास्ते बोल सकते हैं खाना का रहा हूँ लेकिन अपने अंदर में रहना वह अबादत कर रहा हूँ तजारत के वकत में आप बोल सकते हैं कारोबार में हो तजारत में हो दुकान में हो लेकिन अखीकत के इत्वार से इस बात के बोलने की पोजिशन में रहना कि मैं अबादत में हूँ लेकि तिजारत बहुत बड़ी अबादत बशेजिक अल्ला के हुक्म की आगे चुक्कि एवे होने की आलत मरे बरहल भाईयो यह दो काम खुसियस से इस वकात बहुत जरूरी हो के हमारे अपने बुलके हैं इंडोस्तान में